टाउन में हमेशा ही सेलेबरिटीज अपने लग्जिरियस लाइफ स्टाइल की चलती काफी लाइम लाइट में पने रहते हैं जहां भी जाते हैं अपने शांदार लुक के सरी अपने रॉयल लुक के सरी फैंस का ध्यान अपनी और खीज लेते हैं सोशल मीडिया पर सेलेबरिटीज काफी एक्टिव रहते हैं और सोशल मीडिया पर भी अपने दिलकश तस्वीरें शियर करते हुए देखे जाते हैं और इस दोरान भी सेलेब्रिटीज की तस्वीरों को देख फैंस लाइक्स और कॉमेंट्स की बरसात करते हुए नसराते हैं वेल जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पूरा देश इस वक्त कोरोना वाइरस महामारी के चलते मुश्किल भरे दौर से गुजर रहा है और इस मुश्किल भरे दौर में जरुरत मंदों की मदद के लिए आगे आ चुके हैं फिल्म इंडस्टी के तमाम सितारे जी हां करोडों की अर्वों की संपत्ति के मालेक सेलेब्रिटीज लगातार जरुरत मंदों की मदद करते हुए नजर आ रहे हैं जरुरत मंदों के लिए खाना भेज रहे हैं तो वहीं ऑक्सिजन की कमी को देखते हुए अस्पतालों में ऑक्सिजन भेज रहे हैं मरीजों को भी ऑक्सिजन भेज रहे हैं और देखा जाए तो देश्वर में जिस तरह से हालात काफी चिंता जनक हो चुके हैं उन हालातों को देखते हुए उन सेलेबरेटीज फैन्स को जागरो कर रहे हैं उनका होसला भी बढ़ा रहे हैं इस दोरान देखा जाए तो अपने अपने फैबरेट सेलेबरेटीज को फैन्स धन्यवात कह रहे हैं और जैसे ही खबर सामने आती है कि उनके फैबरेट सेलेबरेटीज इस गंभीर विमारी का शुकार हो चुके हैं तो फैन्स अपने फैबरेट सेलेबरेटीज के लिए सलाम की द्वाइं मांगते हुए भी देखे जाते हैं और इस तरह सी देखा जाए तो करोडों की संपत्ती के मालिक सेलब्रेटीज काफी लाइम लाइम लाइट पर डोरते हुए नजर आते हैं हमारे इस खास प्रोग्राइम में आज हम बात करने जा रहे हैं फिर्म इंडरस्टी क फैमस अक्ट्रस के बारे में हम बताएंगे आप सभी को यहां पर उनकी करोडों की संपत्ती के बारे में उनके लगसीरियस लाइफ स्टाइल के बारे में दरसल जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बॉलिवूड इंडरस्टी की क्यूट अक्ट्रस में शुमार है आलिया भट को जागरूप कर रही है उनका होसला भी बढ़ा रही है ऐसे में देख जाए तो आलिया भट जिन्होंने फिल्म इंडस्टी में आप तक कई बहतरीन और सुपर हिट फिल्में दी है और आलिया भट आज के समय में करूणों की संपत्ती की मालकिन है आलिया जो पहले से ही फिल नेत्री सौनी राजदान की बेटी है वहीं आलिया भट के बारे में बात की जाए तो आलिया भी काफी लक्षीरियस लाइफस्टाइल जीती है आज के समय में आलिया तकरीबन सतर करोड से अधिक की संपत्ती की मालकिन है रिपोर्ट्स की माने तो कहा जाता है कि आलिया यानि की सौनी राजदान के बारे में तो सौनी राजदान कितने करूडों की स्दमपत्ती की मालकिन है। यह बताने जा रहे हैं हमारी इस्त प्रोग्रेम के जरिये। सौनी राजदान जो काफी एक्टिव रहती है सोशल मेडिया पर सामाजिक मुद्दों पर अपनी प्रतिक्रिया देती हुई नजर आती है। सौनी राजदान अब तक कई टीवी सीरियल्स और फिल्मों में काम कर चुकी है। और इस मुकाम को हासिल करने के लिए सौनी राजदान ने भी कड़ी मेहनत की है। जानकरी के लिए आप सभी को बता दिए कि सौनी राजदान एक भारतिय ब्रिटिश मूल की भारतिय अभिनेत्री और एक निर्देशक है। सौनी राजदान का जन्म हुआ था 25 अक्तुवर साल 1962 में बर्मिखम UK में। लेकिन सौनी राजदान ने अपना करियर बनाया पॉलिबोर्ट इंडस्टी में। सौनी राजदान बेहत खुशाल शादी शुदा जिन्दी की पिता रही है। अपने पती महेश भट और अपनी बेटिों के साथ। सौनी राजदान की बेटियां आलिया भट और शाहिन BAT जो कि फिल्म इंडस्ट्रू में ऐक्तिव है तो वही शाहिन BAT जो कि लाइम लाइट से दूर रहती है। सौनी राजदान के करियर के बारे में बात की जाये तो इन्होंने अपनी करियर की शुरुआत की थी अंग्रेजी थेटर से इसके बाद सौनी राजदान ने रुख किया बॉलिवूड इंडस्टी की तरह चानकारी के आप सभी को बता दें कि सौनी राजदान ने दूरदर्शन के हिट टेलेविजन शो बुन्याद में सुलोचना की खुमिका निभाई थी और इसके बाद उहने कई टीवी शोज में काम किया जैसे कि साहिल गाथा लेकिन साल 2002 में सौनी राजदान एक्टिंग की दुनिया को छोड़ कर एक निर्देशक बन गई और बाद में स्टार प्लस के एक शो का निर्देशन किया जो की लोगों को काफी पसंद भी आया था सौनी राजदान अब तक कई फिल्मों में काम कर चुकी है और अपनी एक्टिंग के साथ साथ मशूर है अपनी खुपसूरती के लिए भी आज के समय में देखा जाए तो सौनी राजदान जो कि सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहती हैं और सोशल मीडिया पर अपनों के लिए अपने प्यार को चाहिर करती हुई भी देखी जाती हैं 64 साल की हो चुकी है सौनी राजदान और अक्सर अपनी स्टेट्मेंट के चलते भी काफी सुर्ख्यां बटोरती हुई नजर आती है वेल अगर पात की जाए यहाँ पर सौनी राजदान की नेटवर्थ की बारे में तो आखिरकार कितनी करोडों की संपत्ती की मालकिन है सौनी राजदान वेल बताना चाहेंगे आप सभी को कि सौनी राजदान ने फिल्म इंडस्टी में पटेयाला हाउस गुमराह और राजी जैसी फिल्मों में काम किया है साल दोहजार अथार में फिल्म राजी रिलीस हुई थी और इस फिल्म में अपनी प्यारी लाडली बेटी आल्या भट की वान स्क्रीन मा का किरदार निपहाया था ज़िहां पहली बार अपनी बेटी के साथ स्क्रीन शेयर की थी सौनी राजदान ने सौनी राजदान अक्सर अपनी बेटी के प्रती अपने प्यार को जाहिर करती हुई नसर आती है गौल किया जाए यहाँ पर सौनी राजदान की संपत्ती की तरफ तो सौनी राजदान भी करोडों की संपत्ती की मालकिन है रिपोर्ट्स के मुताबिक साम्याया है कि सौनी राजान आज के समय में तक्रीबन 20 करोड की संपत्ती की मालकिन है जहां एक और सौनी राजान 20 करोड की संपत्ती की मालकिन है तो वहीं उनकी बेटी 70 करोड से भी अधिक की संपत्ती की मालकिन है गौर किया जाए यहां पर महेश भट की संपत्ती की तरफ तो रिपोर्ट्स की मुताबिक साम्याया है कि 48 मिलियन टॉलर संपत्ती के मालिक है जिहां तक्रीबन 350 करोड की संपत्ती के मालिक है महेश भट और इस तरह से देखा जाए तो सौनी राजदान भी काफी लक्सिरियस लाइफ स्टाइल जीती है जहां भी देखा जाता है आलिया भट का पूरा परिवार तो वाकई में अपनी खुपसूरत बॉंडिंग के जरीए ये पूरा परिवार हर किसी का ध्यान अपनी और खीच ले है कि कब के प्यारा सा कपल शादी के पंधल में बनेगा वल यह तो वक्त के साथ ही पता चलेगा लेकिन जहां एक और इंडस्टी का जाना माना चर्चित परिवार है कपूर परिवार तो वहीं दूसरी ही तरफ है महेश भट का परिवार इस तरह से देखा जाए तो आलिया भट की मास तो निराजदान कितनी करोडों की संपत्ती की मालकिन है हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही तब तक के लिए आप देखते रहे है नेक्स्ट नाइन यूर्स